लोग बच्चों, ये फुलवारी पुस्तक है जो कक्षा चार में हिंदी की पुस्तक है, इसका नाम बदल करके कलरव से फुलवारी कर दिया गया है। तो इसमें हम लोग प्रश्नोत्तर की श्रृंखला देख रहे थे। इसके पहले हमने श्रवण कुमार की कहानी छोटी सी वीडियो में दी है और आज हम लोग इसमें पाठ बारह जो है भक्त नीति माधुरी पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में हम जो भक्त नीति माधुरी यानी कबीर और रहीम और सूरदास के जो दोहे दिए गए हैं, इसको पहले तो हम इसको वाचन करेंगे। वाचन करने के बाद हम इसका ससंदर्भ सहित व्याख्या इसी वीडियो में देखेंगे और इसके बाद इसके हम प्रश्नोत्तर भी इसी वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम इसको कविता को यानी कि जो दोहे दिए गए हैं उनको पढ़ेंगे, जिससे हमें इनका अर्थ समझने में आसानी रहेगी। तो ये कबीरदास का दोहा दिया गया है, साँच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, जाके हृदय साच है ताके हृदय आप। वृक्ष कबहु नहीं फल बखै, नदी न संचय नीर, परमार्थ के कारणे साधुन धरा शरीर। जहाँ ज्ञान तहाँ धर्म है, जहाँ झूठ तहाँ पाप, जहाँ लोभ तहाँ काल है, जहाँ क्षमा तहाँ आप। इसके बाद कबीरदास जी के बारे में कुछ पंक्ति इसमें दी गई हैं, उनके विषय में बताया गया है। कबीरदास जाति पाति, ऊंच नीच, धार्मिक भेदभाव आदि का जोरदार खंडन करने वाले संत कवि थे। इनका दृष्टिकोण मानवतावादी था। इनकी रचनाएं तीन रूपों यानी साखी, सबद और रमैनी में मिलती हैं। इसके बाद हम रहीम के दोहे के दोहे को पढ़ेंगे। बिगड़ी बात बने नहीं, लाख करे किन कोय, रहीमन बिगड़े दूध को मथी न माखन हुए। जो रहीम उत्तम प्रकृति, का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटे रहत भुजंग। बड़े बड़ाई ना करें, बड़े न बोलें बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मुँह मोल। इसके बाद रहीम दास जी के बारे में कुछ पंक्ति उनकी उसमें पुस्तक में दी गई है, तो उसको पढ़ लेते हैं। रहीम सम्राट अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। इनका पूरा नाम अब्दुल रहीम खान खाना था। इनके नीति परक दोहे जन जन में प्रसिद्ध हैं। रहीम दोहावली, रहीम सतसई इनकी प्रसिद्ध रचनाएं हैं। इसके बाद हम सूरदास के पद्य पढ़ते हैं। मैया कबहीं बढ़ेगी चोटी, कितनी बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहूँ है छोटी। तू जो कहत बल की बेनी ज्यों, हुए हैं लांबी मोटी, काढ़त गुहत नुहावत जय हैं, नागिन सी भुई लोटी। काचो दूध पियावत पच पच, देती न माखन रोटी, सूरज चिरजो दो भैया, हरि हलदर की जोटी।
सूरदास आगरा से मथुरा जाने वाली सड़क के किनारे रुनकता नामक गांव में पैदा हुए थे। इन्होंने कृष्ण की लीलाओं का बड़ा सुंदर वर्णन किया है। ये कृष्ण भक्ति कवियों में सर्वोपरि हैं। सूर सागर इनका प्रसिद्ध महाकाव्य है। अब इसके बाद हम ये जो दोहे हमने पढ़े हैं कबीरदास, रहीमदास और सूरदास के, इनके हम ससंदर्भ सहित व्याख्या देखेंगे। तो इसमें पहला दोहा कबीरदास जी का दिया गया है, साँच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, जाके हृदय साँच है ताके हृदय आप। तो इसका संदर्भ हो जाएगा, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता कबीरदास जी हैं। इसके बाद हम इसका भावार्थ, प्रस्तुत पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं कि सच्चाई के समान कोई तप नहीं है और झूठ के बराबर कोई पाप नहीं है। जिसके हृदय में सच्चाई होती है उसके हृदय में ईश्वर स्वयं निवास करते हैं या ईश्वर स्वयं रहते हैं। इसके बाद <clears throat> दूसरी, दूसरा दोहा दिया गया है कि वृक्ष कबहु नहीं फल भग है, नदी न संचय नीर, परमार्थ के कारणे साधुंधरा शरीर। इसके संदर्भ, संदर्भ तो हमारा सभी पंक्तियों में एक ही हो जाएगा। जैसे कबीरदास के जितने भी दोहे दिए गए हैं इनमें सबका जो है संदर्भ एक ही रहेगा। इसके बाद दिया गया है कि प्रस्तुत पद, हाँ इसमें संदर्भ हम देखेंगे। प्रस्तुत पदांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता जो है कबीरदास जी हैं। अब इसके बाद भावार्थ हम देखते हैं कि प्रस्तुत पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं कि पेड़ कभी स्वयं फल नहीं खाता है, नदी अपना पानी रोक कर नहीं रखती है। इसी प्रकार सज्जन व्यक्ति भी दूसरों की भलाई के लिए मनुष्य का शरीर धारण करते हैं, अर्थात मनुष्य का जन्म लेते हैं। इसके बाद तीसरा दोहा दिया गया है, जहाँ ज्ञान तहाँ धर्म है, जहाँ झूठ तहाँ पाप, जहाँ लोभ तहाँ काल है, जहाँ क्षमा तहाँ आप। इसमें इसका हम संदर्भ पहले देखेंगे कि प्रस्तुत पदांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता कबीरदास जी हैं। अब इसका भावार्थ है, प्रस्तुत पंक्ति में कबीरदास जी कहते हैं कि जहाँ ज्ञान है वहाँ धर्म और जहाँ झूठ है वहाँ पाप है, जहाँ लोभ है वहाँ मृत्यु है और जहाँ क्षमा है वहाँ ईश्वर है। इसके बाद हम रहीम दास जी के दोहे देखेंगे। बिगड़ी बात बने नहीं, लाख करे किन कोय, रहीमन बिगड़े दूध को मथे न माखन हुए।
संदर्भ इसमें देखेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है और इस पंक्ति के रचयिता या इस दोहे के रचयिता रहीम जी हैं। इसका भावार्थ हो जाएगा कि प्रस्तुत पंक्ति में रहीम दास जी कहते हैं कि बात बिगड़ने पर फिर नहीं बनती, चाहे लोग लाख कोशिश ही क्यों ना किया जाए। यह ठीक उसी प्रकार है जिस प्रकार दूध के फट जाने से या दूध के खराब हो जाने पर उसमें से मक्खन नहीं निकलता है। और इसके बाद अगला दोहा दिया गया है रहीम दास जी का कि जो रहीम उत्तम प्रकृति का करि सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग। इसमें संदर्भ दिया गया है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता रहीम दास जी हैं। अब इसका हम भावार्थ देखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति में कवि रहीम दास जी कहते हैं कि उत्तम स्वभाव वाले व्यक्ति पर बुरी संगत का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जिस प्रकार चंदन के पेड़ पर विषैले सांपों के लिपटे रहने पर भी उस पर उनके विष का कोई असर नहीं होता है। अब अंतिम पंक्ति रहीम दास जी की है, अंतिम दोहा रहीम दास जी का है कि बड़े बड़ाई ना करें, बड़े न बोलें बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मुँह मोल। इसका संदर्भ हम पहले की तरह ही लिख लेंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है। इसके रचयिता रहीम दास जी हैं। इसके बाद हम इसका भावार्थ देखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति में रहीम दास जी कहते हैं कि जिस व्यक्ति में वास्तव में बड़प्पन होता है वह कभी अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करता है और ना ही किसी को अपने से तुच्छ समझता है। जैसे हीरा अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करता और ना ही कभी कहता है कि मैं बहुत कीमती हूँ। अब इसके बाद हम आते हैं सूरदास जो पद दिया गया है। मैया कबहीं बढ़ेंगी चोटी, कितनी बार मोय दूध पियत भई, यह अजहूँ है छोटी। तू जो कहती बल की बेनी ज्यों हुए हैं लांबी मोटी। काढ़त गुहत नुहावत जय हैं नागिन सी भुई लोटी। काचो दूध पियावती पच पच देत न माखन रोटी। सूरज चिर जो दो भैया हरि हलधर की जोटी। अब इसका संदर्भ हो जाएगा कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक फुलवारी के भक्त नीति माधुरी नामक पाठ से लिया गया है।
इसके रचयिता सूरदास जी हैं। अब इसका भावार्थ देखेंगे। प्रस्तुत पंक्ति में बालक कृष्ण माता यशोदा जी से पूछती हैं कि माँ, मेरी चोटी कब बढ़ेगी? मुझे दूध पीते हुए कितना समय हो गया है, लेकिन अभी यह, अभी तक यह छोटी है। तू तो कहती थी कि बालों को झाड़ते झाड़ते और घूते घूते मेरी चोटी भी बलदाऊ की चोटी की तरह लंबी और मोटी हो जाएगी और नागिन की तरह ज़मीन को छूने लगेगी। तू मुझे कच्चा दूध बार बार पिलाती है, लेकिन मक्खन रोटी खाने के लिए नहीं देती। सूरदास जी कहते हैं कि कृष्ण और बलदाऊ की जोड़ी दीर्घायु है। अब इसके बाद हम इसके अभ्यास प्रश्न पर आएँगे और अभ्यास प्रश्न देखेंगे। तो इसमें अभ्यास प्रश्न पर पहला प्रश्न दिया गया है कि ईश्वर किस तरह के लोगों के हृदय में निवास करता है। तो ईश्वर जो है सच्चे और ईमानदार लोगों के हृदय में निवास करता है। अगला प्रश्न है कि सज्जन व्यक्तियों की तुलना वृक्षों और नदियों से क्यों की गई है? इसका उत्तर है कि सज्जन व्यक्तियों की तुलना वृक्षों और नदियों से इसलिए की गई है क्योंकि पेड़ अपना फल देकर और नदी अपना पानी देकर सबका भला करती है। ठीक उसी प्रकार सज्जन व्यक्ति भी दूसरों की भलाई करते हैं। अब अगला प्रश्न दिया, वो अगला वाक्य दिया गया है कि बुरी संगत का प्रभाव किस प्रकार के लोगों पर नहीं पड़ता है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि बुरी संगत का प्रभाव अच्छे स्वभाव वाले लोगों पर नहीं पड़ता है। और उसके बाद अगला प्रश्न है घा, सज्जन व्यक्तियों की तुलना हीरे से क्यों की गई है? तो इसका उत्तर है कि सज्जन व्यक्तियों की तुलना हीरे से इसलिए की गई है क्योंकि हीरा मूल्यवान होते हुए भी अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करता है। इसके बाद अंगा है, कृष्ण अपनी माँ यशोदा से क्या शिकायत करते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा कि श्री कृष्ण अपनी माता यशोदा से शिकायत करते हैं कि मेरी चोटी बलदाऊ भैया की चोटी की तरह मोटी और लंबी कब होगी। इसके बाद अगला ये प्रश्न संख्या दो दिया गया है कि नीचे दी गई पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। तो पहली पंक्ति दी गई है कि परमार्थ के कारणे साधुन धरा शरीर। तो इस पंक्ति का भाव हो जाएगा कि सज्जन पुरुष दूसरों का भलाई अर्थात परोपकार करने के लिए ही मनुष्य का जन्म लेते हैं। इसके बाद खा है सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। तो इस किस पंक्ति का भाव हो जाएगा कि सच बोलने के बराबर कोई तप नहीं है और झूठ बोलने के बराबर कोई पाप नहीं है। इसके बाद है गा, रहीमन बिगड़े दूध को मथे न माखन हुए। इस पंक्ति का भाव हो जाएगा कि रहीम दास जी कहते हैं कि जिस प्रकार दूध फट जाने के बाद उसमें से मक्खन नहीं निकलता, ठीक उसी प्रकार से कोई काम के बिगड़ जाने के बाद वह फिर नहीं सुधरता। अगली पंक्ति दी गई है कि रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मो मूल। इस पंक्ति का भाव है महान पुरुष अपनी स्वतः प्रशंसा जो है स्वयं नहीं करते हैं। और अंतिम पंक्ति दी गई कि काचू दूध पियावत पच पच देत न माखन रोटी। इस पंक्ति का भाव है कि बालक श्री कृष्ण अपनी माता यशोदा जी से कहते हैं कि तू मुझे बार बार कच्चा दूध पिलाती हो और खाने के लिए माखन रोटी नहीं देती हो। इसके बाद है ये प्रश्न क्या तीन दी गई कि अधूरी पंक्तियों को पूरा कीजिए। तो यहाँ पे पंक्ति कुछ आधी पंक्तियाँ दी गई हैं, आधी पंक्तियाँ हमको आगे लिखना है जो हमारे दोहे में दिया गया है। जहाँ ज्ञान तहाँ धर्म है, इसके आगे हम लिख देंगे कि जहाँ झूठ तहाँ पाप। आगे दिया गया बिगड़ी बात बने नहीं लाख करे किनको, ये हमको लिखना रहेगा। बड़े बड़ाई ना करें बड़े न बोलें बोल, रहीमन हीरा कब कहे लाख टका मुँह मोल। इसके बाद अगला प्रश्न आता है कि तद्भव शब्दों का मिलान तत्सम शब्दों से कीजिए। तो विशाल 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 का विशाल हो जाएगा, परमार्थ का परमार्थ, क्षमा का ये हो जाएगा क्षमा, और संचय का हो जाएगा संचय, वृक्ष का वृक्ष वृक्ष का वृक्ष, और मूर्ति का मूर्ति। इसके बाद आगे दिया गया है कि आपकी कलम से कबीर और रहीम के दोहों में कई सीख छिपी है, उन्हें पता करके अपनी कॉपी पर लिखिए। तो आइए हम देखते हैं कि क्या क्या सीख छिपी हुई है। वैसे तो हमने दोहे के विषय में सब पढ़ लिया है और हमें जानकारी हो भी गई कि क्या क्या सीख मिलती है, लेकिन उसी को हमें इन प्रश्नों, इस प्रश्न के उत्तर में लिख देना है। तो कबीर के दोहे से हमने निम्नलिखित बातें सीखी हैं। नंबर एक, हमें हमेशा सत्य बोलना चाहिए, क्योंकि सत्य बोलने वाले के हृदय में भगवान स्वयं निवास करते हैं। दूसरा है, सज्जन पुरुष का जन्म दूसरों की भलाई के लिए होता है। और तीसरी सीख हमें मिलती है कि जहाँ ज्ञान होता है वहाँ धर्म होता है, जहाँ झूठ होता है वहाँ पाप होता है, और जहाँ लालच है वहाँ मृत्यु है, और जहाँ क्षमा है वहाँ भगवान का निवास होता है। इसके बाद रहीम के दोहों से हमने निम्नलिखित बातें सीखी हैं। नंबर एक है, अच्छे व सच्चे लोगों पर बुरे व्यक्ति का प्रभाव नहीं पड़ता है। यानी अच्छे लोगों पर, अच्छे और जो सच्चे लोग होते हैं उनमें बुरे व्यक्तियों पर कोई प्रभाव या उनके स्वभाव पर कोई अंतर नहीं पड़ता है। इसके बाद दूसरा है कि महान व्यक्ति अपनी प्रशंसा स्वयं नहीं करते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।